अगर रेम डशिवीर अगर 5,000 किसी बातिया जंतापाटी के प्रदेश अद्यक्ष बात रहे हैं तो वो गलत वेंटिलेटर की किलत हो रही है आप वैक्सिन की किलत हो रही है और 380 दिन को आपके पास था इस तैयारी को इस पुरीतर से तैयारी करने के लिए अब हमें सबसे परिदर के और दूसर जो सबसे महत्वपून पॉइंट है रोई जी आप बताएगा कि ये बारत ने सबसे कम सहो किया था अपने जनता को सबसे कम और आपके माध्यम से मैं सबको जानकरी देना चाहता हूं कि इस देश में तीन क्रोध दिसंबलब दो मध्यवर्गी परिवार के लोग जो है गरीबी रेका के नीचे चले गए पिछले एक साल में सरकार के तरफ से मदद नहीं सरकार के तरफ से वैक्सीन नहीं सरकार के तरफ से वेंटिलेटर नहीं प्रदान मंत्री केरफ़न का पार दर्शिता नहीं और हम ना करात्मक हैं और हम ना करात्मक हैं आप रियावाद चुनौती के सामने एक वार्रूम बिठाते हैं उस वार्रूम में सभी लोग साथ में काम करते हैं लेकिन ये तो अलग वार्रूम हो गया है ये बंगाल चुनौत का वार्रूम दिखाई दे रहा है कोरोना के खिलाब वार्रूम नहीं दिखाई दे रहा है तो ये जवाब दीजे देखिए ऐसा लगता है कि जो कॉंग्रेस शासित राज्ये उनके मुख्यमंतरी कुछ अलग ब्रीफिंग करते हैं जब प्रदान मंतरी जी बैटक लेते हैं और प्रवक्ता और राहुल गांदी जी अलग बात करते हैं और सही कहा जोई जी ने जोई जी ने कह आज हर जिले में टेस्टिंग लाब है दो स्वदेशी वाक्सीन निर्मित किये हैं और उनमें से एक वाक्सीन को च्छतिसगर और पंजाब ने रोई जी कहा था हमें मत दीजिए अगर इनकी बात मानी होती तो सोचे कि क्या हाल होता शशी तरूर ने तो यहां तक कहा कि कह यह था कि पहला वाला जो वाक्सीन है कोवीशीर उसको भी मनजूरी क्यों दे रहे और को वाक्सीन तो खतरनाक हो सकता है तीसरी बड़ी बात पाँच हजार टेस्ट होते थे एक साल पहले एपरिल का ही आखड़ा दे रहा हूं आज बारा लाग से तेरा लाग टेस्ट हो रहा है यह हमने किया है तीन सो पिचासी दिन में अब आप जानिये कि आपने क्या किया है आपने को वाक्सीन पे ही सवाल उठा दिये थे यह सकरात्मत बात है क्या राहूल गांदी ने अभी तक टीका नहीं लगाया राहूल गांदी ने कितनी बैठक ली है मुख्यमंत् और आप मुझे बताइए उद्देश से और ये तही देखी ही लोगों ने बस इनको उद्सव शब्द से नफरत हो गई अब मुझे ये बताइए कि क्या